हाई एवरिवन जब मैंने PhD पास किया था उसके बाद मैंने बहुत जगा अप्लाई के तो जब आप अप्लाई करते हैं तो आपसे बहुत सारा डॉक्मेंट महांगती है तो उसमें से वन दो डॉक्मेंट होता है रिसर्च स्टेटमेंट जो आपको प्रिप्यार करना है और फॉर्म भरने के दौरान आपको वो अप्लोड करना होता है तो यह रिसर्च स्टेटमेंट क्या है और रिसर्च स्टेटमेंट को रिसर्च प्लान भी बोलते हैं तो यह क्या है और इसको कैसे लिखते हैं मैंने कैस लिखा था उसको देखेंगे और यह बहुत जोड़ी है आप जब अपलाई करते हैं state government आप अपलाई करते हैं तो जितना भी इंवर्शिटी जो आप जानते हैं जो अच्छा इन्वर्सीटीज है और जो अच्छा कॉलेज है इंडिया में जिसमें आप प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो वहां पर ये रिसार्च एस्टेटमेंट तो पक्का आप देना ही पड़ेगा तो इसको मैंने कैसे लिखा था वो चलिए देखते हैं तो अभी आपके स्क्रीन पर दीख रहा होगा कि मैंने कैसे लिखा था रिसार्च स्टेटमेंट और मैं मैंने में क्या लिखा है मैंने लिखा है कि मैनुफेचरींग क्यों इंपटेंट है यह मैंने बताया रिसार्च स्टेटमेंट में एक यहां पर दिख सते हैं इस विल्धू एक नोले ड्याट क्रिस्टल पार्ट औफ मैंकेन्कल इंजिनिरिंग यह जो रिसार्च स्टेटमेंट हम लोग देख रहे ह है तो उसके लिए यह है जो जिसमें आप अच्छा से अपना लिख सकते हैं बहुत जगा एक ही पेज में लिखना रहता है तो मैं सब कुछ दिखाऊंगा आपको मैंने कैसे लिखा था शुरू में मैंने हाल जगा अप्लाइक के था तो हाल जगा डिफर्ण डिफर्ण टाप स बताया है फिर की क्रिस्टल पार्ट है में केंकल इंजिनियरिंग का इसका अप्लिकेशन है एरोय स्पेस बायो मेडिकल एन आटो मोबाइल में बहुत ज़्यादा ठीक है यह कटिंग एज मैनुफेचरिंग अगर कटिंग एज मैनुफेचरिंग टेक्नोलोजी हम लोग के लिए आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है इस कटिंग एज मनुफेचरिंग टेक्निक्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्यों क्योंकि हाई लेवल ऑफ स्वर्पेस क्वालिटी देता है कंप्लेक प्रोफाइल देता है जो कि मेजर्टी ओफ एकेडमिस फिल्ड फिजिक स्वालोजी अगरिकल्चर बिजनेस ये सब में इसका ज़रूरत होता है तो यह मैंने इंपॉर्टेंश बता दिया इसके बाद मैंने बताया कि मैंने प्याइडी वर्ट में मैंने क्या काम किया तो वह मैंने अब बढ़ सकते हैं मैं एक चीज देशें नहीं करोंगा इसको म क्योंकर मेनों पर बताया, manufacturing कि यह important है, उसको लास्ट लाइन में मैंने लिखा है, कि in order to express my ability to operate as a professional and as independent researcher in different areas of manufacturing and using the knowledge and experience I have gained throughout my PhD, I have primary, long term and short term research goal in my mind. तो आपको यह बताना पड़ेगा, primary research, long term and short term goals, ठीक है, तो पहले मैंने बता दिया कि मैंने experience gain किया, तो उसके वाद यह मेरा goals है, अब primary research goal क्या है, क्योंकि मुझे hybrid manufacturing में अच्छा लगता है, तो मैं सबसे पहले join करूँगा, तो इस पर काम करूँगा, कि hybrid manufacturing कुछ मैं develop करने य यह लिखा हुआ है, ठीक, आप इसको पर सकते हैं, ने तो यह लंबा वीडियो हो जाएगा, आप इसको पर सकते हैं, वीडियो पहुच करके, फिर उसके बाद long term research goal है, मेरा, तो मेरा 3 long term research goal है, तो learn term research goals are outlined in the section, in this section, in order to stimulate my interest, ठीक है, पहला long term research goal क्या है, digital twin in plasma policing process, तो मैं, पह कैसे करूंगा, तो यहां पर देखेगा, in this regard, we are also looking to collaborate with the university of reading world, ऐसा करके, मैंने लिखा है, मेरा एक contact है, वहां से प्रोफेसर से, तो मैंने यह ऐसा बता दिया, तो आपका किसी से contact है, चाहिए किसी से collaboration करना चाहते है, वो भी आप लिख दीजे, यहां पर क्या करना चाहते ह है, थोरा सा, मतलब कि 100 वर्ड में आप यहां पर लिख दीजे, यहां पर आप इसको पढ़िएगा, आपको समाज माज जाएगा, similarly, long term research goal 2 है, तो उसका heading में डाल दिया, laser assisted additive manufacturing of biomedical implants and further superfinity at nano scale level, ऐसा नहीं है, कैसा काम हो ना हुआ नहीं है, लेकिन आपको इसमें थोरा बताना चाते हैं, तो मैंने बता है, कि इस university से collaborate करके, मैं यहां पर दोस्त पोईटर कर रहा है, तो इस university से collaborate करके, मैं यह काम को करना चाहूँगा, जो ताइवान में है, यह मैंने बता दिया है, long term research goal 3, यह जहां पर अभी मैं काम करूँ हूँ, हम लोग के पास bio printer है, तो यहां पर bio printer पर मैं अभी काम कर रहा हूँ, तो उसके बाड़े में यह लिखा हुआ है, तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, वो यहां पर आप explain कर दी, आप यह लिख सकते हैं, तो यह सब भी आप लिख सकते हैं, चाहे तो, तो यह था long term research goal 3, अब यह तीनो research goal को fulfill करने के लिए, आपको short term research plan बनाना पड़ेगा, research goal, तो उसके लिए, यह long term यहां पर लिखा हुआ, in order to fulfill the long term research goal, short term research goals are identified and listed as follows, तो इसके लिए क्या है, design a conceptual framework बनाएंगे, digital twin के लिए, एक अपर चाहिए, to develop an ultra present plasma placing setup, by arranging the different parts of plasma placing system, यह हम लोग पहले, प्रोक्योर करेंगे, तो यह सब short term है, alloy selection, product creation of titanium, यह additive manufacturing के लिए, bio implants like, यह सब बनाएंगे, to design a part and support structure, using CAD and other software tools, to celebrate with medical professional, यह भी बहुत important, आपको short term में बताना पड़ेगा, कि आपने यह किया, तो कैसे कड़ो गया, to plan for estimated completion or debts for each long term research goal, to plan for getting a source grant, क्योंकि आप यह कर रहे होते हैं, college तो आपको देगी ही, उसके लावा आपको plan करना पड़ेगा, कि आप कहां से source और grant लेके आओगे, तो यह थो था, अच्छा से आप कैसे लिख सकते हैं, long term, short term research goal, research statement, ऐसे मैंने लिखा था, अब किसी university में मैंने अपलाई किया था, या किसी IIT में मैंने अपलाई किया था, IIT नदौर में साइद, और साइद IIT पतना में, तो वहाँ पर word limit था, 600 word limit, तो मैंने सब कु सेम रखा है, और primary research goal को मैंने हटा दिया है, और long term research goal मैंने तीनों डाला है, देख सकते हैं आपने, और short term research goal मैंने डाला, वो कोई को बहुत important है, और शुरू का जो part है, यह मैंने हटा दिया है, बस इसको short में लिख दिया है, कि मैं in order to, जो last sentence था, in order to express my ability to operate as a professional and dependent researcher, तो यह मैंने लिख दिया है, तो यह सारा मेरा goal है, तो मैंने हटा दिया, तो यह shorts हो गया, short में हो गया यह, अब एक और देखिएगा कि कहीं कहीं पे आपको research statement एक ही page में आप से मांगते हैं, कहीं कहीं पे आप देखिएगा research statement एक ही page में मांगते हैं, तो उसको कैसे लिखते हैं, वो देख लेते हैं, तो उसको मैंने ऐसे ल इपलाई किया था तो यहां पर अप्लाई करते हैं यह मैं ने लगा था तो लिखा था стал प्लांगा था है सेमी उसको आदे जो मेरा प्लान था mag उसकी न?बस लिखा हूँ लेजर आसिस्टेट बायमेटिकल इम्पॉलांट्स अब नेस्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि टीचिंग स्टेट्मेंट कैसे लिखते हैं